Hey guys, good morning. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और स्वागत है आपका Lucky's vlog में। तो उगता हुआ सूरज आपको आज देखने को मिला और हल्का हल्का सा कोहरा, तो बहुत अच्छा लग रहा था। ये टाइम था छः बजे का सुबह। तो सोने के सो के उठने के बाद फ्रेश हुए, फिर उसके बाद छत पे चले आए और मन हुआ कि यार थोड़ा सा कैद करें अपनी बहुत अच्छी सी प्यारी सी आ, सुबह का। तो यहाँ पे आ, किसी एक वीडियो में हमने यहाँ पे मिर्चे के बीज डाले थे, तो वो आ, निकलने लगे हैं पेड़, तो बहुत अच्छे लग रहे थे ये भी। तो इस बार और कुछ भी नहीं लगा ना, तो नए नए जो पौधे होते हैं उनको देखने का मन बहुत मतलब बहुत अच्छा लगता है देखने को। तो इसमें थोड़ा सा फूल आने वाला है, दो शायद फूल निकलने वाले हैं इसमें। तो दो तीन अभी इस टाइम मिर्ची के पेड़ ही लगाए हैं और कुछ भी नहीं लगा है। और छत को अभी संडे को, पिछले संडे को ही यार झाड़ू लगाया था, लेकिन सोना है हमारे ना, तो बहुत जल्दी मिट्टी और सारे पत्ते तोड़ तोड़ के ये पूरे छत पे फैला देती है। तो सुबह हमने सोचा अभी ये लोग सब सो रहे थे, तो हमने कहा चलो झाड़ू लगा लेते हैं। और ये जो बाल्टी है तो ये है इसमें डस्टबिन, सॉरी इसमें मतलब जो भी जो जो भी खाने पीने वाली चीज़ें जो सड़ जाती हैं या वैसी हो जाती हैं, मतलब फल के छिक्कल और सब्जियों के। और हाँ अभी बहुत जल्दी ये भर गई है, तो वो था आ, आलू के या शायद नहीं, आलू के नहीं, सॉरी आलू के नहीं थे, रवा के और मैदा के, हाँ पापड़ थे। तो आजकल ना नमी की वजह से दिखा नहीं पाए और ये अलमारी में, लकड़ी वाली अलमारी में रखे थे, मतलब दूसरे रूम में, तो उस उस रूम में थोड़ा जाना कम होता है तो उसमें सड़ गए, मतलब वो सफ़ेद वाली ना परत हो गई थी। तो हमने सारी इसको इसमें भर दिया और थोड़ा सा पानी डाल दिया, तो बढ़िया से हमारी खाद तैयार हो जाएगी। और ये इस छत पे मतलब तुलसा वाली तुलसा वाली छत बोलते हैं इसको, तो इस पे तुलसा लगा है ना पेड़ पे, और वो वाली जो छत थी, जो बड़ी वाली छत थी मतलब, तो उस पर लगा चुके थे। फिर याद आया, फिर फ़ोन बाद में लेने गए, फिर बाद में इसे रिकॉर्ड किया। और ये जो एरिया है यहाँ पे जो ईंटें जो लगी हैं, तो इसमें धनिया बोया था इस एक वीडियो में, तो अभी धनिया निकली नहीं है, जैसे ही निकलेंगी तो वो भी आपको हम शेयर करेंगे, दिखाएंगे कि धनिया निकली या नहीं। और इसमें सुबह शाम दोनों टाइम पानी डालने आते हैं। और छत पे झाड़ू लगा लिया, फिर उसके बाद में नीचे लगाएंगे। सुबह नीचे इसलिए नहीं झाड़ू लगाई थी कि जो डस्ट होती है वो आंगन में आ जाती है, तो इसीलिए हमने सोचा चलो पहले छत पे निपटा लेते हैं। और छत पे जल्दी लगा लो तो अच्छा भी रहता है, क्योंकि आस पड़ोस में ना हमारे यहाँ कुछ लोग ऐसे हैं मुँह फैलाए बैठे ही रहते हैं, बस कितने टाइम कौन निकले, तो बस मुँह फैला के देखते रहो। तो थोड़ा कम अच्छा लगता है, अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि मन बाहर निकलते भी कम है और अच्छा भी नहीं लगता है। तो इसलिए सुबह जल्दी जब कभी भी झाड़ू लगाते हैं हमेशा, मतलब सबसे पहले छत पे ही लगा लेते हैं, फिर उसके बाद में नीचे आते हैं। और फिर आज diwali की तैयारी शुरू हो रही, मतलब सफाई शुरू हो रही है ना, तो जीने बचे थे और जीना बचा, मतलब छत पे झाड़ू लगाना बचा था, और बचा था पर्दे साफ़ करने, और बचा था फ्रिज। ये इतने काम अभी बाकी रह गए हैं।
और उस पर से आज फ्रिज फिर भी नहीं धुल पाए, पर्दे शाम को देखते हैं अगर धुल पाएँगे तो धुल पाएँगे, बाकी फ्रिज आज भी नहीं हो पाएँगी, हो पाएगी। और जीने पे बहुत ज़्यादा कबाड़ हो जाता है मतलब अभी पिछली बार किस चीज़ में सफ़ाई करी थी, किसी चीज़ में सफ़ाई करी थी तो उसमें बहुत सारी कोल्ड ड्रिंक की बोतलें थी तो एक झोला था बहुत बड़ा सा तो उसको जीने पे रख दिया था तो इस वजह से और और भी यहाँ था एक्स्ट्रा जो कपड़े होते पुराने वाले तो गाँव भिजवाने थे, बोतल भी गाँव भिजवानी थी, क्योंकि दूध जो आता है तो उन्हीं बोतलों में आता है, कंटर में दूध ऐसा होता है छलक जाता है। तो बोतल में होता है बाँध के, जैसे बंद करके डाल दो बैग में, झोले में से कहीं भी पड़ा पड़ी रहे बोतल तो दूध गिरता नहीं है। तो यहाँ से भिजवा देते सारी बोतलें। और इस जो ब्लैक वाली पन्नी में है तो इसमें मूर्ति रखी हुई थी तो हम आकाश से बोले थे कि मंदिर में, वो सॉरी, नदी में डाल देना यहाँ पे जाके, लेकिन <laughs> वो डालने से पहले वो गाँव भाग गया। तो अभी देखते हैं किसके हाथ ये भिजवाते हैं, इनके हाथ ही भिजवाते हैं, आकाश आएगा तब जाए डलवा देंगे। और थोड़ा बहुत पूजा के पत्थर का ही सामान था इसमें तो ये पन्नी अलग ही बिल्कुल रख दी है और बाकी सारी चीज़ें हटा दी थी यहाँ से। और अभी भी सब सो रहे हैं सुबह, और सुबह बिटिया थोड़ा लेट में उठती है तो जो सुबह जो भी काम हो मतलब नौ बजे तक, और इस टाइम थोड़ा सा तबीयत नहीं ठीक है तो जल्दी उठ जाती, वैसे नौ बजे तक मतलब हम कुछ भी काम कर लें तो रुक जाती है, कोई दिक्कत नहीं होती, जग भी जाती तब भी पॉटी उटी करके बोतल दे दो उसको पी लेती, फिर नहीं दिक्कत नहीं होती। लेकिन जैसी ही शाम होती है मतलब शाम में तो रुक नहीं सकती बिल्कुल भी, गोदी लो या छत पे लेके जाओ उसके आसपास ही लगे रहो। तो सुबह जितने काम होते हैं ज़्यादातर सुबह ही सारे ज़्यादा काम कर लेते हैं, बाकी शाम में बहुत कम मतलब सिर्फ खाने का ही रखते हैं या फिर कोई अदर और कोई काम हो बहुत छोटा छोटा काम तो बस वही कर पाते हैं, बाकी नहीं कर पाते हैं। और यहाँ पे चाय बना ली है तो यहाँ पे टाइम हो गया था, आठ बज गया था। बिटिया फिर उठी, फिर उसमें काम में पड़ गए। और यहाँ पे आज हम नमकीन दलिया बनाने जा रहे हैं तो इनको पसंद नहीं है, अपने लिए ही बनाने जा रहे हैं, बाकी सोना भी नहीं खाती, कोई भी नहीं खाता है। तो इसमें बस सिंपल से मतलब हमें जो पसंद है बस वही डालें। इनको तो ये कभी कभी कहने लगते हैं कि तुमको तो बिल्कुल सादा खाना पसंद है। हाँ तो सच में यार मुझे कुछ भी ज़्यादा चटपटा कुछ नहीं पसंद है। तो यहाँ पे थोड़े से शिमला मिर्च, एक शिमला मिर्च डाल दिया और दो हरी मिर्च डाल दी, थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा हींग डाल के दलिया को हमने धुल लिया था। आप चाहें तो ना धुलें तो कोई दिक्कत नहीं, और मन नहीं हुआ तो बिना धुले मतलब बस हमने धुल लिया। और इसमें एक जग पानी डाल दिया, छोटा सा जग था तो उस आ, उसको भर के हमने पानी डाल दिया, क्योंकि ये तुरंत जब हमने खाई तो थोड़ी सी गीली, तुरंत मतलब खाई नहीं थी, जब ढक्कन खोला तो थोड़ी सी गीली थी और थोड़ा सा जैसे ठंडी हुई उस हिसाब से बहुत अच्छी दलिया बनी थी। और ये आई थी भिंडी, तो अभी सोच रहे हैं हम तो दलिया खा लेंगे लेकिन ये नहीं खाएँगे कुछ, तो इनके लिए भिंडी बना देते हैं काट के। और उसके बाद में खाना, हाँ भिंडी काट के रख गए थे, आटा सान रख गए थे और हमने दलिया खा ली थी क्योंकि हमको भूख लगी थी, इनको पसंद नहीं। बाकी फिर उसके बाद में पोछा लगाने लगे, झाड़ू लगाया, फिर सोचा पोछा लगाया तो अंदर का रूम सारा क्लीन हो गया था। ये था पार्लर, तो हमने सोचा सब चीज़ तो हमने क्लीन कर लिया, बस हमारा पार्लर ही नहीं क्लीन हो रहा था और ज़्यादा टाइम भी नहीं मिल पा रहा था। मतलब कभी भी यार यहाँ सिर्फ पोछा ही लगा पाते हैं या जल्दी जल्दी वाला जो टेम्परेरी वाला झाड़ना पोछना होता था तो वही कर पाते थे। तो हमने सोचा चलो ये भी साफ़ कर लेते हैं, तो इस पर धूल जम गई थी तो वो भी बहुत जल्दी जल्दी वाला ही इस पर यहाँ पे भी साफ़ किया, मतलब बहुत ज़्यादा डीप क्लीन नहीं किया, बस ऐसे ही नॉर्मली क्लीन किया था। तो काउंटर को ऐसे साफ़ कर लिया क्योंकि इस पर धूल पड़ जाती है, यहाँ पे खिड़की है ठीक सामने, तो खिड़की बंद भी रहती है तब भी धूल आ जाती है। हाँ ये वाली जो खिड़की है तो यहाँ से जो बीच में जो जगह होती है तो उससे धूल आ जाती है। और फिर पार्लर को क्लीन करने के बाद में लगाया है पोछा यहाँ पे। तो यहाँ पे बिटिया बार बार रो रही थी, तो आ, वैसे जैसे कोई काम करो अगर लगातार करो तो आ, जैसे दिक्कत नहीं होती है, और अगर बार बार जैसे बीच बीच में काम छोड़ के जाओ ना तो थोड़ा सा स्पीड जो होती है काम की वो कम हो जाती है।
और दोपहर का बज गया है तीन। और ये सो रही है महारानी हमारी।
और इधर देखो
और ये है सोना। क्या कर रहे हो सोना?
मैं खेलने जा रही हूँ पर
छत पे खेलने जा रहे हो?
हाँ।
बाल तो ऊपर कर लो अपने।
<laughs> ऐसे हो जाए।
ठीक है, स्लीपर कहाँ है तुम्हारी?
अभी ढूंढ लूँगी।
पहन लो जल्दी से।
और फिर थोड़ी देर आराम करने के बाद हमने यहाँ पे बिटिया को बस सुला ही पाए थे। हम थोड़ी देर के लिए लेटे लेकिन सो नहीं पाए थे। तो यहाँ पे बिटिया जैसी सो गई तो हमने सोचा चलो पर्दे को भी साफ़ कर लेते हैं, तो पर्दा जल्दी से निकाला दोपहर में, क्योंकि सुबह यार सुबह खाना पानी ही हो पाया था, फिर पोछा झाड़ू हो गया, झाड़ू पोछा भी हो गया था, बाकी सारे काम नहीं, मतलब पर्दा वाला जो काम था साफ कपड़े धुलने वाला तो वो रह गया था। तो हमने सोचा चलो फिर किसी भी टाइम कर लेंगे, शाम को भी कर लेंगे, रात में मतलब कर लेंगे, तो फिर ये टाइम मिल गया। तो यहाँ पे पर्दे को, सारे पर्दे को निकाल लिया था। और जब कोई भी त्यौहार होते हैं तो जब बच्चे छोटे होते तो मन यही करता कि कितना चिल्ला के रो लो कभी। आज तो मतलब सच में यार इतना ज़्यादा परेशान हो गए कि बिटिया तबीयत नहीं ठीक है तो पता नहीं क्यों रोए जाए रोए जाए, मतलब बहुत दिक्कत आज हुई। और फिर उसके बाद में ये शाम को फैलाएँ, शाम को क्या रात हो गई थी, आठ बजे करीब पर्दे फैला पाएँ। ये जीने पे ही डोर थी, इनको हमने यहीं पे डाल दिया। और आज फिर शाम को झालर भी लग गई है, तो वो भी अगले वीडियो में आपको दिखाएंगे। और ये डोर बन गई बहुत अच्छी यहाँ पे, तो अभी नमी है और जीने पे इतनी बढ़िया सी खुशबू आ रही है कपड़ों की। तो धूप सॉरी छत पे इसलिए नहीं डालें क्योंकि ओस ज़्यादा पड़ती है तो यहाँ पे रात भर में हो सकता है सूख भी जाए और नहीं होगा तो सुबह डालेंगे। ये यहाँ पे हमने झालर लगाई, आप लोगों को शेयर किया था अगले वीडियो में तो यहाँ पे अच्छी लग रही है और इधर लगाएँगे, स्वास्तिक बनाएँगे और दोनों के पैर लगाएँगे, दोनों के पैर मतलब <laughs> पूजा करेंगे। और इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, शुभ रात्रि।